अगर मैं आपसे पूछूं कि angle क्या होता है तो क्या आप डिफाइन कर सकते हैं? या फिर आप भी ज़्यादातर स्टूडेंट्स की तरीके से बोलोगे कि yes I know what is an angle but मैं डिफाइन नहीं कर सकता। तो ये वीडियो आपके लिए है। आज इस छोटी सी वीडियो में मैं डिस्क्राइब करूंगा, डिफाइन करूंगा कि एक angle क्या होता है, आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि what is an angle, और यहाँ से angle की Definition की भी बात करेंगे और 1 डिग्री कैसे आया इसकी भी बात करेंगे। तो देखिए, ये जो सबसे पहले आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं अपनी, ये जो पिक्चर बनी हुई है ये एक्चुअली एक angle है। लेकिन अब angle बना कैसे? angle में देखिए यहाँ पे दो रेज आपको नज़र आ रही हैं और दोनों रेज जो है वो एक ही पॉइंट से स्टार्ट हो रही है। अब Maths में क्या करते हैं हम, किसी भी पॉइंट को, किसी भी लाइन को, किसी भी ट्रायंगल को कोई ना कोई नाम दे देते हैं। तो अगर मान लो मैं इस वाले पॉइंट को नाम दे दूं P, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये वाला जो angle बना हुआ है ये angle वर्टेक्स P पर बन गया, ठीक है। अब वर्टेक्स P से क्या हुआ, दो रेज जा रही हैं। अब इन दोनों रेज के भी नाम दे देते हैं। एक रे का मैंने नाम दे दिया PQ और दूसरी रे का नाम क्या दिया, PR। तो अब PQ और PR दो रेज पॉइंट P से, वर्टेक्स P से स्टार्ट हो रही हैं। तो ये जो angle बना है ये angle वर्टेक्स P पर बना हुआ है। अब angle में हमारे पास क्या होगा, दो आर्म्स होंगी। इस angle में जो दो रेज नजर आ रही हैं PQ और PR, इनको आप क्या बोल सकते हो, इनको हम बोल सकते हैं आर्म्स। अब ये जो आर्म्स होगी ना, इसमें एक आर्म को हम बोलते हैं इनिशियल आर्म, इनिशियल आर्म, और दूसरी वाली लाइन को बोलेंगे हम टर्मिनल आर्म। तो इस केस में क्या हुआ, मैंने रे PQ को बोल दिया इनिशियल आर्म और दूसरी वाली जो रे है यानी कि PR उसको बोल दिया टर्मिनल आर्म। अब देखो, ऐसा कोई फिक्स नहीं होता है कि इनिशियल किसको बोलोगे आप, टर्मिनल किसको बोलोगे, आप चेंज भी कर सकते हो। मतलब अगर आप PQ को टर्मिनल आर्म बोल दोगे तो ऑब्वियसली PR क्या हो जाएगा, इनिशियल आर्म बन जाएगी। तो अब इसके बाद हम बात करते हैं angle के लिए सिंबल। अब देखो, angle के लिए सिंबल angle जैसा ही सिंबल होगा, ये सिंबल होता है angle के लिए, ये सभी बच्चों को पता है। तो अब अगर मैं इस angle का नाम लिखने लगूं तो इस angle का नाम क्या लिख सकता हूं मैं? इस angle को हम अलग अलग तरीके से लिख सकते हैं। जैसे इस angle का नाम हम लिख सकते हैं angle P, या फिर इस angle का नाम हम 3 पॉइंट्स को यूज करते हुए भी लिख सकते हैं। इसको हम बोल सकते हैं angle QPR। देखिए Q से स्टार्ट करके हम QPR, या फिर आप अगर R से स्टार्ट कर लेते हो तो आप इसको angle RPQ भी बोल सकते हो।
तो ये तो बात हुई यहाँ से कि angle में क्या रहेगा। Angle में जैसे ये वाला angle वर्टेक्स P पर बना हुआ है, इस वाले angle में PQ initial arm है तो PR terminal arm हो गई, और angle का नाम कैसे लिखते हैं ये भी हमें समझ आ गया। लेकिन अब बात करते हैं angle की Definition की, जो मैंने वीडियो के स्टार्ट में आपसे पूछा था क्वेश्चन कि एक angle क्या होता है। तो an angle is a measure of rotation. तो angle की हेल्प से हम क्या करते हैं, मेजर करते हैं रोटेशन को। देखो मैं इस चीज़ को ना थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन करना चाहूँगा। ये बात आपको पता होगी या फिर ज़्यादातर स्टूडेंट्स को ही पता है ये बात कि जो एक कंप्लीट सर्कल होता है ना उसको 360 डिग्री माना जाता है। मतलब if you take a circle, if you round about your position, तो इसका मतलब 360 डिग्रीज का angle है वो। लेकिन अगर हम एक काम करें, इस पूरी 360 डिग्री रोटेशन का 1/4 पार्ट ले लें, देखिए this is 1/4 ना, तो अगर हम पूरी रोटेशन का 1/4 पार्ट ले लेते हैं तो देखो 360 डिग्री का 1/4, तो 1/4 करके क्या आ जाएगा, 90 डिग्री ना, कैलकुलेट कर लेंगे इसको, तो ये 90 डिग्री आ गया। तो ये जो angle है, ये जो रोटेशन है, यानी कि पूरी कंप्लीट सर्कुलर रोटेशन का अगर 1/4 की बात करें हम तो 90 डिग्री है। तो इस तरीके से आप समझ पा रहे होगे कि angle की हेल्प से हम क्या करते हैं, हम मेजर ऑफ रोटेशन देखते हैं कि भाई एक आर्म से, इनिशियल आर्म से लेकर टर्मिनल आर्म तक रोटेशन कितना है। ज़्यादातर स्टूडेंट्स क्या समझते हैं कि angle क्या होता है, angle एक रोटेशन की बजाय वो समझते हैं कि angle एक स्पेस है। मतलब जैसे सपोज कीजिए ये मैंने एक angle बनाया, तो बच्चों को लगता है कि angle is the space between two rays, लेकिन ऐसा नहीं है। देखो ऐसा क्यों नहीं है, क्योंकि ये रेज है, रेज में क्या होता है, एक पॉइंट फिक्स्ड होता है और दूसरा पॉइंट क्या होता है, it can be extended further in one direction. तो अगर मान लो मैं इन रेज की लेंथ बढ़ा दूं तो इनके बीच में स्पेस तो बढ़ जाएगा इन रेज के बीच में, बट आपको लगता है कि angle बढ़ा? नहीं बढ़ा ना। तो कभी भी आप angle को ऐसे डिफाइन नहीं कर सकते कि angle is the space between two rays. तो angle हमेशा क्या होगा, angle is the rotational measure between two rays और you can say two arms. अब इसके बाद मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि हम angle को डिग्रीज में मेजर करते हैं, और डिग्री में जैसे हम बोलते हैं 90 डिग्री का angle, 360 डिग्री का angle, 60 डिग्री का angle. तो अब सबसे छोटा angle हम अगर देखें, वैसे हम नॉर्मली आपको ऐसा क्वेश्चन मिलेगा नहीं कि 1 डिग्री का angle बनाओ, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि सबसे छोटा angle यानी कि 1 डिग्री का angle जो है, आप प्रोटेक्टर पे देख सकते हो अपने, उस प्रोटेक्टर पे 1 डिग्री का जो angle होता है उसको कैसे डिफाइन करते हैं। 1 degree is an angle which is 360th part of complete rotation. यानी कि देखो, यानी कि अगर हमारे पास एक कंप्लीट सर्कल है और कंप्लीट सर्कल का जैसे मैंने हाफ पार्ट कर दिया तो देखो ये जो angle बना ये 180 डिग्री का हो गया, फिर उसका 1/4 किया तो 90 डिग्री का angle हो गया। ऐसे आप क्या करो, आप इसके बहुत सारे छोटे छोटे स्लाइसेस बना दोगे तो एक जो हम ऐसी स्लाइस बना पाएंगे जो इसमें सिर्फ और सिर्फ 360th part होगा, इस सर्कल का 360th part होगा। अब ऐसा बनाना इतना आसान नहीं है, यहाँ से ये बनाना, मैं बनाऊंगा ये <laughs> 1 डिग्री का angle नहीं बनेगा ऑब्वियसली, बट ऐसे जो बहुत छोटी सी रोटेशन है जो कि पूरे सर्कल का 360th part है वो 1 डिग्री का angle है। तो उस 1 डिग्री के angle से आप बड़े बड़े एंगल्स भी देख सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा जिसमें इसी वीडियो का सब्सिक्वेंट पार्ट होगा, उसमें मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ टाइप्स ऑफ एंगल्स। अगर ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर करना ना भूलें। Thank you.